नमस्ते और ओम शांति। आज के 299 दिन की श्री वरदान में आपका स्वागत है और आज के वरदान में परमपिता परमात्मा हमें कोमलता और शक्ति और कमाल कैसे करना है, उस दोनों चीज़ों के बीच में हमें अंतर बताते हैं। कहाँ कोमल होना है और कहाँ पे हमें शक्ति का प्रयोग करना है। तो देखें आज बाबा कहते क्या हैं, समझाते क्या हैं। बाबा कहते हैं, कोमलता को कमाल में परिवर्तन कर माया जीत बनने वाले शक्ति स्वरूप भवा। माया के ऊपर जीत पहनने वाले, ये नहीं कि हाय कैसे होगा, हाय मेरे अंदर वो शक्ति नहीं है, हाय मेरे अंदर वो ताकत नहीं है, भगवान आपने मुझे क्यों चूज़ किया, मेरे को तो पुरानी आदतें ठीक लगती हैं, मेरे अंदर वो चेंज नहीं आ सकता, मेरे अंदर वो शक्ति नहीं, वो चेंज करनी। परमात्मा कहते हैं ऐसी बातें अपने साथ नहीं करनी है। तो कहाँ कोमलता दिखानी और कहाँ शक्ति स्वरूप दिखाना है, देखें विस्तार में। बाबा कहते हैं शक्ति स्वरूप बनने के लिए कोमलता को कमाल में परिवर्तन करें। सिर्फ स्वयं के संस्कारों को परिवर्तन करने समय उसमें कोमल बनो। अपने साथ में हमें कड़ा नहीं बनना है। कैसे कर सकेगा तू, कैसे कर पाएगा, तेरे पास तो शक्ति नहीं है, तू तो इसके लायक ही नहीं है। हम जब ऐसी बातें अपने साथ करते हैं तो परमात्मा कहते हैं बच्चे अपने साथ में कोमल बनो, अपने साथ में इतना कड़ा मत बनो, ये संस्कार अपने ऊपर मत इस्तेमाल करो। ज़्यादातर देखा जाए तो हम जब दूसरे कोई प्रॉब्लम बताते हैं तो हम बोलते हैं नहीं नहीं हो जाएगा, क्या कर सकते हैं आप, सब कुछ कर पाएंगे, अभी तो कुछ नहीं कर सकते लेकिन अभी हम इसका सॉल्यूशन ढूंढेंगे, डोंट वरी, आप फिक्र मत करें, ये सब कुछ हुआ पड़ा हुआ है, अरे बहुत आसान है, क्यों घबरा रहे हो, ऐसी बातें करते हैं। लेकिन जब अपने बारे में बात आती है, जब हमारे अंदर कोई कमजोरी होती है, हम अपने साथ में बहुत खड़े होते हैं, अपने साथ में हम बहुत गुस्से से बात करते हैं, प्यार से नहीं बात करते, तो अंदर जो बैठी हुई बेचारी आत्मा है जो अपने साथ ही इतनी खड़ी हो जाती है, इतनी स्ट्रॉन्ग वर्ड्स यूज़ करती है कि तुम किसी लायक नहीं हो, भगवान ने तुम्हें पता नहीं किस लिए चूज़ किया है, तुम्हारी एक आदतें कभी जाएंगी नहीं, तुम क्या कर पाओगे जीवन में। हम अपने साथ में जो ऐसी बातें करते हैं, परमात्मा कहते हैं कोमल बनो अपने साथ में। जब अपने संस्कारों को परिवर्तन करना चाहते हो तो इतना कड़ा मत बनो, हार्श मत बनो अपने साथ में। तो बाबा कहते हैं पर संस्कारों को परिवर्तन करने में कोमल बनो, कर्म में कभी कोमल नहीं बनना। कोई भी अगर कर्म करना है, <clears throat> कोई डिसीजन लिया है, कोई निर्णय लिया है, तो वहां पर कोमल नहीं बनना है, उसको करके दिखाना है, वहां पे करेज दिखानी है, वहां पे आत्मबल, आत्म भरोसा, आत्मनिर्भरता से करना है वो कार्य। इसमें शक्ति रूप बनना है। उसमें क्या बनना है? शक्ति रूप, निर्णय लेने की शक्ति आनी चाहिए, परखने की शक्ति होनी चाहिए। उस समय हाय कैसे करें, मुझे नहीं पता क्या सही है क्या गलत है, हाथ पैर ठंडे पड़ गए, ऐसे नहीं। परमात्मा कहते हैं उस समय कर्म करने में बलवान बनो, आगे बनो, क्योंकि परमात्मा ने सारी ज्ञान दी हुई है, उस ज्ञान के अनुसार कर्म करने हैं हमें। तो बाबा कहते हैं कर्म में कभी कोमल नहीं बनना, इसमें शक्ति रूप बनना है। जो शक्ति रूप का कवच धारण कर लेते हैं उन्हें माया का कोई भी तीर लग नहीं सकता।
तो शक्ति रूप हाय हाय नहीं करना उसमें उसमें आज ही करना है, अभी करना है, ऐसे करना है। तो परमात्मा ने सिखाया हुआ है, सही कर्म क्या है, गलत कर्म क्या है तो उसका जब ज्ञान दिया है तो फिर हमें तो कर्म करने में कोई प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए। हाँ हमारे पुराने जो संस्कार बीच बीच में आ जाते हैं, जैसे कभी हमारे अंदर अहंकार आ सकता है, देखो मेरे को पता है कैसे करना है, या हमारे अंदर ईर्ष्या आ सकती है, उसने उससे अच्छे से बेहतर करके दिखाऊँगा मैं, ये चीज़ नहीं लेके आनी है है ना? तो परमात्मा के अनुसार जैसे परमात्मा ने बोला है वैसे कर्म करना है बिना किसी को देखे हुए। तो परमात्मा कहते हैं धारण कर लेते हैं, उन्हें माया का कोई भी तीर लग नहीं सकता, इसलिए आपके चेहरे नयन चैन से कोमलता के बजाय शक्ति रूप दिखाई दे, आपकी शक्ल पे भी दिखाई दे कि आप जो बोलते हैं वो करके दिखाते हैं और आपको लोग सीरियस लें जो आप बोलना चाहते हैं उसके ऊपर। हाय लिल बिल करना, अपने आप को पोस्टपोन करना चीज़ों को, देखते हैं होगा हो जाएगा, परमात्मा कैसे ये चीज़ें नहीं करना है, अभी करना है, हो जाएगा नहीं, हुआ पड़ा है। तो परमात्मा कहते हैं इन चीज़ों के ऊपर फोकस करो, उसमें शक्ति रूप दिखाओ और अपने आप को भी परिवर्तन करने में, चलो ठीक है कोई बात नहीं, आज ये प्रॉब्लम होगी, आज मेरे से गलती होगी, आज मेरे को क्रोध आ गया, आज थोड़ा सा अहंकार, आज थोड़ी सी ईर्ष्या होगी, आज थोड़ी सी आवाज़ तेज करके बोल दी, मैं इसको अभी के अभी चेंज करता हूँ। अब मैं चेंज करने लायक नहीं हूँ, मेरे अंदर कोई शक्ति नहीं है, मैं उस लायक ही नहीं हूँ, मेरे तो मैं हूँ ही ऐसा या मैं हूँ ही ऐसी, ऐसे बातें नहीं करनी अपने साथ में। तो वो हार्श नहीं बनना अपने साथ में, परमात्मा कहते हैं। फिर बाबा कहते हैं नयन चैन से कोमलता के बजाय शक्ति रूप दिखाई दे, तब माया जीत बन पास विद ऑनर का सर्टिफिकेट ले सकेंगे। परमात्मा ये सर्टिफिकेट देते हैं। तो ब्रह्मा कुमारी इस गॉडली स्पिरिचुअल यूनिवर्सिटी में परमात्मा कहते हैं ये एक यूनिवर्सिटी जहाँ पे आप अपने आप को परिवर्तन करते हो और आप अपने आप को सर्टिफिकेट देते हो, फिर परमात्मा भी सर्टिफिकेट देते हैं और बाकी लोग भी आपको सर्टिफिकेट देते हैं कि आप परिवर्तन कर पाए हो कि नहीं। तो तीन सर्टिफिकेट, भगवान से सर्टिफिकेट, खुद को भी सर्टिफिकेट, सेटिस्फाइड कि हाँ मैंने अपने अंदर ये पुरानी आदत थी मैंने चेंज कर ली, अपने आप को वाह वाह करना। और तीसरा कौन सा है सर्टिफिकेट, जो दुनिया आपको सर्टिफिकेट दे, ब्राह्मण परिवार आपको सर्टिफिकेट दे, वो भी इंपॉर्टेंट सर्टिफिकेट है। और एक है सर्टिफिकेट, परमात्मा कहते हैं कि लास्ट में जो मिलने वाला है कि तुमने अपने ऊपर की कमजोरियों के ऊपर जीत पहन ली इस यूनिवर्सिटी में। तो आज का ये ईश्वरीय वरदान, ये कौन कौन से सर्टिफिकेट है, कैसे इनको पाए, आप आकर के ब्रह्मा कुमारी में सीख सकते हैं। आपका दिन शुभ हो। ओम शांति।